Welcome to India study three fifty. Dosto आज है आपका Gk Test 7, तो आप video को अंत तक जरूर देखिएगा और सारा क्वेश्चंस का जवाब आप लोग देने की कोशिश करिएगा। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? एक क्वेश्चन के लिए दोस्तों आपको तीन सेकेंड का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। तो किस शासन का शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन शुरू हुआ था, ठीक है। तो ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पे समुद्रगुप्त, अशोक, चंद्रगुप्त और हर्षवर्धन। इसके लिए आप लोगों को तीन सेकेंड का टाइम दिया जाता है। तो राइट आंसर कीजिए इसका दोस्तों। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों बी, अशोक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन शुरू हुआ था। उसके बाद देखिए सांची क्यों विख्यात है, ठीक है। सांची जो है वो क्यों विख्यात है? चट्टान काटकर बनाया गया मंदिर, सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप, ठीक है, गुहा चित्रकारी, अशोक के शिलालेख। तीन सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। राइट आंसर इसका भी दोस्तों बी हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है सांची में, ठीक है। उसके बाद देखिए महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था, ठीक है। भगवान महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? ऑप्शन है शाक्य, जांत्रिक, सल्लास और लिच्छवी। तो इसके लिए भी आप लोग को तीन सेकंड का टाइम है। राइट आंसर इसका दो, दोस्तों हो जाएगा बी, ठीक है। जांत्रिक गोत्र में जन्म हुआ था भगवान महावीर का। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखिए दोस्तों महावीर की माता कौन थी, ठीक है। यशोदा, अनोजा, त्रिशला, देवानंदी। तीन सेकंड का टाइम है दोस्तों आप लोगों के पास। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, ठीक है। भगवान महावीर की माता कौन थी? माता त्रिशला थी, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था, ठीक है। किसे गौतम बुद्ध ने सब, आ, सबसे लास्ट बार, ठीक है, यानी अंतिम बार दीक्षित किया था? ऑप्शन है आनंद, शारिपुत्र, मेघालान और सुबद्ध, ठीक है। तो इसका आंसर दीजिए, तीन सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों डी, ठीक है, सुबद को, ठीक है। गौतम बुद्ध का सबसे अंतिम छात्र कौन सा था? सुबद था। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन था? सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी कौन था, ठीक है। गांधार, कन्नौज, नालंदा, वैशाली। इसके लिए आपको तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, नालंदा, ठीक है। नालंदा जो है वो सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय थी, ठीक है, जो आप लोगों को पता भी होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया था, ठीक है, यानी बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए सबसे ज़्यादा किस भाषा का प्रयोग किया गया था? संस्कृत, प्राकृत, पाली, शौरसेनी। तो इसके लिए आप लोगों को दोस्तों तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, ठीक है, बौद्ध भाषा के प्रचार के लिए, ठीक है, बौद्धवाद के प्रचार के लिए सबसे ज़्यादा पाली भाषा का प्रयोग किया गया था। उसके बाद देखिए महावीर की मृत्यु कहाँ हुई? भगवान महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रवण बेलगोला में, लुम्बिनी में, कुलगुमले में, ठीक है, और पावापुरी में। इसके लिए भी दोस्तों आपको तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है।
राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों डी, पावापुरी में मृत्यु हुई थी भगवान बुद्ध की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? ठीक है, भगवान यहाँ पे जो जैन धर्म होते हैं उनके पहले तीर्थकर कौन थे? ठीक है, अरिष्टोनेमी, पार्श्वनाथ, अजितनाथ, ऋषभ देव। इसके लिए भी आपको तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों डी, ऋषभ देव थे जैनियों के प्रथम तीर्थकर। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है, मठ, मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? मठ, मंदिर और स्तूप तीनों किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, हिंदू धर्म से, ईसाई धर्म से। थ्री सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों ए, बौद्ध धर्म से संबंधित है मठ, मंदिर और स्तूप। ठीक है, मंदिर वैसे हिंदू धर्म से भी संबंधित है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? ठीक है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? ऑप्शन बिंबिसार, अशोक, बिंदुसार, अकबर। तीन सेकंड का टाइम है आप लोग के पास। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों ए, बिंबिसार के समय में। ठीक है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों का उपदेश दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, गौतम बुद्ध ने, ठीक है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? बोधगया, लुम्बिनी, सारनाथ, कुशीनगर। तीन सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, सारनाथ में दिया था गौतम बुद्ध जी ने अपना पहला उपदेश। उसके बाद देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, बौद्ध धर्म, ठीक है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? ठीक है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? यशोधरा, महामाया, महाप्रजापति गौतमी, डी है बिंबा। तो इसके लिए आप लोगों को तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, आप video में बने रहिए दोस्तों अंत तक। राइट आंसर इसका दोस्तों हो जाएगा सी, ठीक है, महाप्रजापति गौतमी थी बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला। उसके बाद देखिए बोध गया स्थित है कहाँ? बोध गया कहाँ स्थित है? पश्चिमी बंगाल में, उड़ीसा में, बिहार में, असम में। थ्री सेकंड का टाइम आप लोग के पास दिया जाता है दोस्तों इसके लिए। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, बिहार में स्थित है बोध गया। ठीक है, उसके बाद देखिए जातक किसका ग्रंथ है? जातक जो है वो किस धर्म का ग्रंथ है? वैष्णव, जैन, बौद्ध, शैव। इसके लिए भी दोस्तों आपको तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, बौद्ध धर्म का ग्रंथ है जातक। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों यहाँ पे सिद्धार्थ यानी जिसका नाम बुद्ध था, ठीक है, बुद्ध भगवान का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ठीक है, को ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? बुद्ध भगवान को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? वाराणसी, सारनाथ, कुशीनगर, गया। तो इसके लिए आप लोगों को तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर कीजिए दोस्तों इसका। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों डी, गया में भगवान बुद्ध को, ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। ठीक है, सारनाथ में भगवान बुद्ध ने जो पहला प्रवचन दिया था उसे क्या कहा जाता है? महाविनिष्क्रमण, ठीक है, महापरिनिर्वाण, उसके बाद है महामस्तकाभिषेक, उसके बाद है डी धर्म चक्र परिवर्तन। ठीक है, तो इसका इसका राइट आंसर दीजिए आप लोग दोस्तों, तीन सेकंड का टाइम है आप लोग के पास।
राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों डी, ठीक है, धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है सारनाथ के, सारनाथ में जो भगवान बुद्ध का पहला प्रवचन था वो, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ठीक है, जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं? जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं? ऑप्शन बीस, बाईस, चौबीस और चौदह। तीन सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास दोस्तों। राइट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों सी, चौबीस तीर्थकर हुए हैं जैन धर्म में, ठीक है, जैन धर्म के परंपरा के अनुसार। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों यहाँ पे, दोस्तों आप लास्ट में कमेंट करके जरूर बताना कि आपने कितना सही किया है ट्वेंटी क्वेश्चंस में से, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे उन्नीस नंबर क्वेश्चन, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, ठीक है, त्रिपिटक जो है वो किस धर्म का ग्रंथ है, ठीक है, जैनों का, बौद्धों का, सिखों का और हिंदुओं का। तीन सेकंड का टाइम है दोस्तों आपके पास। राइट आंसर दोस्तों इसका हो जाएगा वो हो जाएगा बी, बौद्धों का है, ठीक है, बौद्ध जो धर्म है उसका है त्रिपिटक धर्म ग्रंथ बौद्ध का है, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों लास्ट क्वेश्चन आज का ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है, बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण मृत्यु प्राप्त किया था, ठीक है, बुद्ध की जब भगवान बुद्ध की जब मृत्यु हुई थी तो उसे किस नाम से जाना जाता है, महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है भगवान बुद्ध की मृत्यु को, ठीक है। तो उसको किस, उनकी जो मृत्यु हुई थी वो किस स्थान पर हुई थी, ठीक है, जिसे कुशीनारा या कुशीनगर भी कहते हैं, तो कुशीनगर में, ठीक है, कपिलवस्तु में, पावा में, कुंडाग्राम में। तो इसके लिए भी दोस्तों आपको तीन सेकंड का टाइम दिया जाता है। राइट आंसर कीजिए इसका। राइट आंसर जो दोस्तों इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ए, ठीक है, कुशीनगर या कुशीनारा में भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण हुई थी, यानी मृत्यु हुई थी भगवान बुद्ध की, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके twenty plus most important question आपका ITBP Tradesman exams के लिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों जितना जितना अपने दोस्तों के साथ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।